नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं रहस्य के पार और आज इस वीडियो में एक्सप्लेन करने जा रहे हैं वैम्पायर डायरीज का सीज़न 7 का एपिसोड नंबर 2। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले वीडियो को जरूर लाइक करें। 500 लाइक्स पे मैं आज ही के दिन अगली वीडियो डाल दूंगा, तो प्लीज जरूर जरूर लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, INSTAGRAM पे फॉलो कर सकते हैं और देखते रहें रहस्य के पार। और शुरू करते हैं एपिसोड नंबर 2। हम पहला सीन देखते हैं डैलस टेक्सास का, जो 3 साल बाद का सीन है, जहां पर हम देखते हैं कैरोलाइन एक रिपोर्टर बन चुकी है और उसका असिस्टेंट उसके पास आकर कहता है कि आपके फियोन्से का फोन मेरे पास आया था, वो कुछ पता करना चाहते थे आपके बारे में। और ये कहने के बाद कैरोलाइन बताती है तो मुझे नहीं बताया उसने, ना मुझे फोन किया क्यों। और ये कहने के बाद बोलते हैं वो पता करना चाहते थे आपसे नहीं मुझसे। और ये कहने के बाद कैरोलाइन बोलती है प्लीज मुझे बता दो क्या चीज़ है, क्योंकि मुझे ये सरप्राइजेस पसंद नहीं है और तुम्हारा पेचेक मेरी तरफ से आता है। और ये कहने के बाद उसका असिस्टेंट बता देता है कि शादी से पहले वो आपको एक ट्रिप पे ले जाना चाहते हैं मिस्टिक फॉल्स में। और ये सुनने के बाद कैरोलाइन डर जाती है और हैरान थी और बोलती है कि तुम्हें नहीं पता हम मिस्टिक फॉल्स वापस नहीं जा सकते हैं। और ये कहने के बाद हैरान हो जाती है और डर भी जाती है कि वो ऐसा क्यों सोचता है। और यहीं पर एपिसोड शुरू होता है। फिर हम देखते हैं अगला सीन प्रेजेंट का, जहां पर कुछ लोग एक तरह से बाउंड्री क्रॉस करके मिस्टिक फॉल्स के अंदर घुस रहे हैं और शायद वो एक तरह से इंस्पेक्शन करना चाहते हैं। कुछ बच्चे हैं टीनेजर्स, कुछ डॉक्यूमेंट्री बनाते हुए। तभी हम देखते हैं वो जगह देखते हैं और वो देखते हैं कि एक बड़े से सेमेट्री के अंदर एक कॉफिन रखी हुई है, वो किसी और की नहीं अलीना की है। और तभी हम देखते हैं थर्मल कैमरा से देखते हैं आसपास कोई है तो नहीं। उनको 3-4 विजुअल्स दिखाई देते हैं और ये देख के अपनी पार्टनर को बोलता है कि यहाँ पर कोई और है। और ये कहने को उसकी पार्टनर बोलती है मजाक मत करो, यहाँ पर कोई भी नहीं है। और तभी हम देखते हैं उस पर अटैक होता है और दोनों को एक तरह से खाने की कोशिश करते हैं मैरी और नोआ। और वहीं पर हम देखते हैं कि मैट आ जाता है गन लेके और बोलते हैं उन दोनों को छोड़ दो। और ये कहने के बाद नोआ बोलती है नहीं ऐसा कुछ नहीं होने वाला, जो भी लोग मिस्टिक फॉल्स में आएंगे वो हमारा शिकार हैं। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि वो दोनों को मार देते हैं और मैट पे भी अटैक करके उसे बेहोश करके चले जाते हैं। फिर हम देखते हैं सुबह हो चुकी थी और जैसे ही सुबह होती है वहां पर होश आने लगता है मैट को और उठकर देखता है तो सुबह हो चुकी है और उसके हाथ पे एक तरह से बैंड सा बंधा हुआ है। और वो उठता है तो उसके शरीर पर खून भी था बट उसको जान से नहीं मारा गया था। अब फिर अगले सीन में हम स्टेफन को देखते हैं जो मिस्टिक फॉल्स के अंदर पैराफेरी कर रहा है और पता लगा रहा है कि आसपास कोई ह्यूमन रह तो नहीं गया है। तभी हम देखते हैं वो उसका रास्ता रोकता है जो एक हेरेटिक था। और वहां पर हम देखते हैं स्टेफन गाड़ी से बाहर निकलता है और बोलता है मुझे म्यूट लैंग्वेज आती है तो मैं बात क्या करनी है। बट तभी हम देखते हैं कि वो उसको गिरा देता है जमीन पे और उसमें मैजिक स्पेल करने लगता है। और ये देख के पीछे से लिली आती है और बोलती है स्टेफन हम यहाँ मजाक के मूड में नहीं है, हम में से एक मेलकम मर चुका है और तुम यहाँ पर क्या कर रहे हो। और ये कहने को बोलता है मुझे नहीं पता तुम्हारा मेलकम कैसे मरा है और मैं पैराफेरी पे हूँ कि लोगों को बचा सकूं तुम्हारे हेरेटिक से। और ये कहने को बोलता है कि हमने बिल्कुल भी नहीं किया है। और ये कहने के बाद लिली बोलती है मुझे पता है तुमने नहीं किया है बट किसी और ने तो किया होगा और इसके लिए हमने बदला ले लिया है। और ये कहने को स्टेफन एकदम डाउट में हो जाता है कि उन्होंने बदला कैसे लिया है।
फिर पता चलता है कि कैरोलाइन को उन्होंने किडनैप कर लिया और एंजो उसको रिवेन की रस्सियों से बांध रहा है। और वहीं पर हम देखते हैं कि अब गुस्सा आने लग रहा है। कैरोलाइन को बोलती है तुम ये सब क्या कर रहे हो मेरे साथ, और तभी एंजो बोलता है अच्छा है कि मैं तुम्हारे साथ ये सब कर रहा हूँ, मैं तुम्हारा दोस्त जैसा हूँ, यहाँ पर दूसरे लोग करेंगे तुझे जान से मार देंगे, बेटर ऑप्शन है। और ये कहने के बाद कैरोलाइन समझती है ये सब झूठ बोल रहा है और कहती है कि एंजो तू दोस्त नहीं दुश्मन है जो ऐसा मेरे साथ करने लग रहा है। और तभी हम देखते हैं किसी तरह रस्सियां तोड़ के वहां से भागने की कोशिश करती है, एंजो को एक स्टेक मारती है और जैसे वो भागने लगती है गेट की तरफ, वहीं पर हम देखते हैं नोरा और मैरी खड़े थे और उसको पकड़ लेते हैं और फिर उसको बेहोश करके वापस डाल देते हैं। और यहाँ पर हम देखते हैं कि अब एंजो के हाथ से मामला निकल चुका था और अब नोरा और मैरी संभालने वाले थे कैरोलाइन को। फिर हम अगले सीन में डेमन को देखते हैं जो टाइलर लॉकवुड के घर पे आ गया था और बोलता है टाइलर लॉकवुड तो यहाँ नहीं है, मैं यहाँ पर रहूंगा और मैं उसकी मोम वाला बड़ा मास्टर बेडरूम लूंगा। और पीछे से स्टेफन आता है गुस्से में और कहता है तूने एक तरह से मारा है ना मैलकम को। और ये कहने को बोलता है कौन मैलकम, मैं नहीं जानता। बोलता है वो हेरेटिक लिली वाला। और बोलता है हाँ मैंने उसको मार दिया, क्या लिली को उसका दिल चाहिए जो मैंने कहीं फेंक दिया था, ढूंढ के दे दूंगा बाय the way. और ये कहने के बाद स्टेफन को गुस्सा आता है और बोलता है कि तूने ये सब चीजें कर दी है, इसकी वजह से कैरोलाइन को पकड़ के ले गए हैं और ये सारी तेरी गलती है, अब तेरे जिम्मे है कि तू कैसे कैरोलाइन को वापस लाएगा। और ये कहने के बाद हम देखते हैं बहुत ज्यादा स्ट्रेस आउट हो जाता है डेमन और सीधा पहुंचता है सेल्वाटोर हाउस में। डेमन गेट पे नॉक करता है और वहां पर लिली होती है और बहुत ज्यादा गुस्सा दिखाई देती है। वहीं पर हम देखते हैं डेमन बोलता है मुझे अंदर इनवाइट करो, बट पता चलता है ये घर उसका अब है ही नहीं। वहीं पर हम देखते हैं बोलता है कि प्लीज एक तरह से कैरोलाइन को छोड़ दो, मैं टाउन में जा रहा था, उसको मुझसे लड़ना था और मैंने उसका दिल निकाल लिया। और ये कहने को बोलता है सारी गलती मेरी है, तुम उसको छोड़ दो। और ये कहने को लिली बोलती है मैं मान ही नहीं सकती कि तुम अकेले ऐसा कर सकते हो, क्योंकि वो एक हेरेटिक था और मेरा सबसे ज्यादा पावरफुल मेंबर था टीम का। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि डेमन बोलता है मैं आराम से कर सकता हूँ, not a big deal. पर तभी हम देखते हैं लिली नहीं मानती है और बोलती है कि मैं गेट बंद कर रही हूँ और तुम यहाँ से चले जाओ तो बेटर है, क्योंकि मुझे मेरे बेटे का अंतिम संस्कार करना है। और ये कहने के बाद गेट बंद कर देती है और डेमन बहुत ज्यादा नाराज दिखाई देता है। अब फिर डेमन वापस घर पे आ जाता है जो लॉकवुड मेंशन है, और वहां पर हम देखते हैं स्टेफन उसका वेट कर रहा था और प्लान कर रहा था घर में कैसे घुसे। और ये कहने को बोलता है यार लिली बिल्कुल भी नहीं मानी, मैंने यहाँ तक कहा कि वो मुझे रख ले, कैरोलाइन को छोड़ दे, बट फिर भी वो नहीं मानी और वो छोड़ने नहीं वाली है उसे। और जो तू घर में घुसने का प्लान बना रहा है ना उसको कोई फायदा नहीं होने वाला है, पूरा घर किसी और से ऑन किया जाता है, मुझे पता करना जाकर कि कौन ऑन करता है उस घर को, उसको मारना है फिर घर में घुसना है। और ये कहने का स्टेफन बोलता है किसका घर हो सकता है, वो तो हमारा घर था ना। और ये कहने को बोलता है हाँ बट वो लिली ने किसी और के नाम कर दिया है जिससे कि हम घर में घुस भी नहीं पा रहे हैं। और ये सोच के बोलता है मुझे उसको मारना ही पड़ेगा और सारी गलती लिली की है। और ये कहने के बाद स्टेफन बोलता है गलती तेरी है, तू लिली को विलन बना रहा है, गलती तेरी है एक तरह से, तूने उसके लव वंस को मारा है, वो बदला तो लेगी और तू क्या एक्सपेक्ट कर रहा है उससे। और ये कहने को गुस्सा हो जाता है। और वहीं पर हम देखते हैं डेमन बिल्कुल भी समझ नहीं रहा था सिचुएशन को। फिर हम अगले सीन में कैरोलाइन को देखते हैं जिसको बांध के रखा हुआ था, वो बांध के टांगा हुआ था। वहीं पर हम देखते हैं मैरी बैठी हुई है और वो कुछ लिखने लग रही है। उसी मोमेंट पर हम देखते हैं कैरोलाइन पूछती है इतना दर्द क्यों हो रहा है मुझे, और तभी मैरी बोलती है हमने वो किया जो लोरेंजो ने नहीं किया था, ब्रवेन की इंजेक्शन लगाना, तभी तो तुम भाग गई थी, बट अब भाग नहीं पाओगी क्योंकि मैंने तुम्हें उस तरह एक तरह से टांग के रखा है, जैसे कि मेरे पेरेंट्स जानवरों को टांग के रखते थे क्योंकि हमारा स्लोटर हाउस था, और ऐसे उन्होंने मुझे भी टांगा था जब पता चला था कि मैं एक हेरेटिक हूँ। और ये कहने के बाद अपना काम करने लगती है और तभी उसकी गर्लफ्रेंड के अंदर से आवाज आती है और बोलती है ड्रेस मुझ पर अच्छी नहीं लगेगी फ्यूनरल के लिए। और ये कहने के बाद हम देखते हैं मैरी नोरा से बोलती है कि ड्रेस अच्छी लगेगी, तुम्हें चिंता करने की जरूरत नहीं है। और ये कहने पे मैरी कैरोलाइन को बताती है कि आज वो थोड़ी देर में फ्यूनरल के लिए जाने वाले हैं और मेरी जो गर्लफ्रेंड ने ड्रेस पहनी है उसको सही नहीं लग रही है, बट मेरे लिए तो बिल्कुल सही है। विक्टोरिया की एक तरह से डेथ पे उसने वही पहनी थी जो 18th century में हुई थी। तभी हम देखते हैं नोरा बाहर आती है जो पहनी हुई थी एक old 18th century type dress, और ये कहने का बोलती है आज के टाइम में इसको कोई नहीं पहनता। और तभी पीछे से कैरोलाइन हंसने लग जाती है देखकर, और जैसे वो हंसने लगती है मैरी को बहुत गुस्सा आता है, नोरा नाराज हो जाती है, जल जाती है और सीधा अंदर चेंज करने के लिए जाती है और कहती है मैंने कहा था ना कैसी ड्रेस कोई नहीं पहनता है। और मैरी को बहुत गुस्सा आता है क्योंकि उसकी गर्लफ्रेंड के बारे में बहुत कुछ गलत कह दिया था एक तरह से कैरोलाइन ने। और तभी मैरी आगे बढ़ती है और कहती है तुम्हें ये कहने की क्या जरूरत थी पहली बात, और पहले ही वो गुस्से में थी। और तभी एक पेंसिल निकालती है उसको मारने के लिए, ए प्लीज मुझे मारो मत, मैं तुम्हें बता सकती हूँ मेरी दोस्त यहाँ पर रहती थी, उसकी ड्रेसिंग सेंस अमेजिंग है, उसकी क्लोजेट में से तुम कुछ ले सकती हो, बढ़िया ड्रेसेस होंगी। और ये कहने के बाद हम देखते हैं मैरी उसको वो करने के लिए बोलती है, but at the same time वो बहुत ही ज्यादा गुस्सा थी कैरोलाइन से और उसको पेंसिल मारती है खींच के, जिससे कैरोलाइन को बहुत दर्द होता है। फिर हम अगले सीन में देखते हैं कि लिली घर पे आ जाती है और वो देखती है कि एंजो ड्रिंक करने लग रहा है और ये देख के बोलती है एंजो तुम यहाँ ड्रिंक कर रहे हो तो कौन ध्यान रख रहा है एक तरह से कैरोलाइन का। और ये कहने के बाद बोलता है मैंने एक बार ट्राई किया था उसको पकड़ने का, बट वो भागने लगी तो नोरा और मैरी ने उसे पकड़ लिया और वही ट्रीट कर रहे हैं और मुझे बाहर फेंक दिया कि तू बीच में मत आना। और ये कहने के बाद हम देखते हैं लिली एकदम टेंस्ड भी हो जाती है और बोलती है फिर तो उसको कोई बचा नहीं सकता है। और ये कहने के बाद अब एंजो थोड़ा टेंस होता है और कहता है तुमने कहा था कैरोलाइन को कुछ नहीं होगा। और ये कहने के बाद लिली बोलती है तुमने तो ये भी कहा था कि भागने का ट्राई नहीं करेगी, देखते क्या होता है, अभी तो हम जा रहे हैं फ्यूनरल के लिए और तुम्हें घर पे छोड़ के जाएंगे क्योंकि घर पे कोई होना चाहिए, और फिर हम बाकी बात करते हैं इसके बारे में। और ये कहने के बाद वहां से चली जाती है। फिर वहां पर हम कैरोलाइन की चिल्लाने की आवाजें सुनते हैं जिसे देख के एंजो का दिमाग खराब हो रहा था। वहीं पर वेलरी आ जाती है और वेलरी बोलती है कि तुम्हें एक तरह से बिल्कुल भी टेंशन नहीं लेनी चाहिए, अब तो मार के रहेगी उसे। The reason is lily को पता है जब लोरा और मैरी अपने हाथ में कुछ ले लेते हैं तो उसको जान से मार डालते हैं और शायद यही होने वाला है, बस तुम टेंशन मत लो क्योंकि तुम्हें उसकी चिंता करने की अब जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि अब जिंदा नहीं रहेगी। और ये कहने के बाद वहां से चली जाती है। फिर हम अगले सीन में देखते हैं कि अलारिक अपनी क्लास लेने लग रहा है और बोल रहा है कि मिस्टिक फॉल्स में प्लीज मत जाना एज ए स्टूडेंट, और उसको पूरा अपना लेक्चर खत्म करने के बाद सारे बच्चे क्लास से बाहर जाने लगते हैं। तभी हम देखते हैं बानी उसके पास जाती है और बोलती है डेमन ने मुझे सब कुछ बता दिया है कि आप क्या करने लग रहे थे यूरोप में। और ये कहने के बाद बोलता है अलारिक हाँ मुझे पता है कि मैं फेक लोगों के पास जा रहा था उस स्टोन के बारे में पता करने के लिए और मुझे नहीं जाना चाहिए था। और ये कहने के बाद बानी बोलती है मैं थोड़ा ऑफेंडेड फील हुई हूँ, मैं हेल्प कर सकती थी और आप मेरे पास सबसे पहले नहीं आए। और ये कहने के बाद बोलता है बानी शायद तुम हेल्प ना करती क्योंकि तुम सोचोगे कि मैं पागल हूँ, जो अपनी मरी हुई फियांसे के बारे में बार बार सोच रहा है और उसको वापस जिंदा करने की कोशिश कर रहा है। वहीं पर हम देखते हैं बानी बोलती है इसमें कोई बड़ी बात नहीं है, मैं आपको हेल्प कर सकती थी, बट आपको हेल्प किस लिए चाहिए। और ये कहने के बाद अलारिक बताता है मुझे तुमसे एक चीज के बारे में पूछना है, उस चीज का नाम है फिनिक्स स्टोन, क्या तुम उसके बारे में कुछ जानती हो? और ये सुनने के बाद बानी हैरान थी और उसे इसके बारे में कुछ खास पता नहीं था। फिर हम देखते हैं अलारिक बानी को अकेले मिलता है और वो स्टोन दिखाता है और बोलती है ये स्टोन तुम्हारे पास आया क्यों और इसका क्या काम है। और ये कहने के बाद बोलता है याद हम न्यूयॉर्क में ड्रिंक कर रहे थे बहुत सारी और मैं बेहोश हो गया था पी पी कर। हाँ बोलते शायद मैं प्रिटेंड कर रहा था, बल्कि मैं बेहोश नहीं हुआ था। नियर बाय एक म्यूजियम में गया जहाँ पर मैंने पहले देखा हुआ था और मैं वहां से चुरा लाया हूँ और मैं इसको एक तरह से टेस्ट कर चुका हूँ बहुत सारे लोगों पर और ड्यूक पे एक दोस्त है उससे भी, बट कोई इसका सोल्यूशन नहीं मिला। और ये कहने के बाद बानी स्टोन को हाथ में लेती है, बोलती है दिखने में तो बहुत खूबसूरत है बट इससे मुझे कोई मैजिक बाहर आते हुए नहीं दिख रहा है। और तभी बोलते हैं अलारिक शायद तुम सबसे ज्यादा सच बोलने वाले इंसान हो, वरना सबने कोई ना कोई झूठ बोला है मुझसे। और ये कहने के बाद बानी स्पेल करने लगती है और ये देख के अलारिक बोलता है कि तुम कर क्या रही हो वैसे। और तभी वो बताती है कि एक तरह से हर मैजिक दिखता नहीं है, कुछ कुछ स्टोर भी होता है। और तभी उसको एक तरह से पोजेस करने लगती है और अपना मैजिक स्टार्ट करती है। तो बानी को बहुत खतरनाक विजन दिखते हैं, मौत के, काटने पीटने के, और ये सब देख के एकदम बानी डर जाती है और कहती है ये स्टोन तो एक इविल है, इसके अंदर बहुत सारी नेगेटिव एनर्जी है और शायद तुम्हारे ड्यूक वाले फ्रेंड ने ऐसा कहा होगा इसलिए तुम मेरे पास लेके नहीं आए हो इसे। और ये कहने के बाद अलारिक कुछ नहीं बोलता और तभी वानी बोलती है स्टोन को डिस्ट्रॉय कर दो, बेटर है, इससे कुछ भी अच्छा नहीं होने वाला है, ये बहुत ही ज्यादा नेगेटिव और इविल एनर्जी से भरा हुआ है और प्लीज अलारिक तुम इसे डिस्ट्रॉय कर दो, ये तुम्हारी कोई हेल्प नहीं कर सकता है। और ये सुनने के बाद अलारिक थोड़ा निराश हो जाता है। अब हम देखते हैं बानी अकेली थी रूम में और उसके पास डेमन का फोन आता है और डेमन से बात करते हुए डेमन उसके बारे में पूछता है कि अलारिक का क्या हुआ। और तभी बानी बता देती है कि उसके पास एक स्टोन था जिससे वो जो को रिजरेक्ट करना चाहता था, बट ऐसा होना पॉसिबल नहीं है, वो इविल स्टोन है और मैंने उसको कह दिया कि वो एसिड में डाल के उसको डिस्ट्रॉय कर दे तो बेटर है और शायद ये कर दे तो बेटर रहेगा। और ये कहने को डेमन बोलता है एक बड़ी और प्रॉब्लम आ गई है, जो मेरा घर है जो लिली ऑन करती है अब किसी ऐसे बंदे के नाम कर दिया है जिससे हम ले नहीं पाते हैं। और ये कहने के बाद अब बानी बोलती है तुम्हें उस घर में जाना ही क्यों है वैसे। और तभी डेमन बताता है एक तरह से कैरोलाइन को बचाने वो उस घर में फंसी हुई है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं बानी डर जाती है और कहती है इन्हें कैरोलाइन को किडनैप कर लिया क्यों। और ये कहने के बाद बोलता है हमने एक तरह से मैलकम को मारा है ना इसलिए उन्हें रिवेंज लिया है। और ये कहने के बाद बोलती है शायद ये सारी गलती मेरी ही है। बट डेमन बोलता है पूरा क्लासिक डेमन था, ये मैं था जिसने किया है और मैं तुम्हारे ट्रैक्स इसलिए छुपा रहा हूँ क्योंकि मुझे तुम्हें कुछ और काम देना है और उस घर के ओनर को जाके मिलना है जो मेरा घर अभी ऑन करता है। और ये कहने के बाद बानी वहां पर चली जाती है। फिर बानी पहुंचती है एक तरह से मैट के पास जो गन की शूटिंग कर रहा था और बहुत ही ज्यादा इरिटेटेड दिखाई दे रहा था। वहीं पर हम देखते हैं बानी जाके पूरी सिचुएशन संभालती है और कहती है कि तुम ऑन करते हो एक तरह से सेल्वाडोर हाउस को, बड़ी अच्छी ट्रिक लगाई है, तुम्हारा ब्लड एक तरह से निकाला, रिवेन निकाला तुम्हारे ब्लड से, तुम्हें कंपेल किया, तुम्हारे डॉक्यूमेंट साइन करवा लिए, तुमको सेल्वाडोर हाउस दे दिया, तुम्हें कंपेल करवा दिया कि तुम इनवाइट कभी ना कर सको डेमन को और स्टेफन को, और फिर घर तुम्हारे नाम है वैसे। और ये कहने के बाद मैट बोलता है अच्छा तुम मुझे मारने तो नहीं आई हो ना उस कंपेल को तोड़ने के लिए। और ये कहने के बाद बोलती है नहीं मारने तो नहीं आई हूँ मैट तुझे, बट the thing is तुझे एक तरह से कुछ सेकंड के लिए तेरा हार्ट रोकना पड़ेगा, मिनिमम 5 से 6 मिनट। और ये कहने के बाद मैट हैरान हो जाता है, बट पता चलता है कैरोलाइन के लिए करने के लिए तैयार था। तभी मैट पूछने लगता है कि कैसे वर्क करने वाला है, तो भी बानी समझाती है अगर तेरी हार्ट बीट कुछ मिनटों के लिए रुकेगी तो बॉन्ड टूट जाएगी एक तरह से, जब तक कोई नया ओनर नहीं आता घर का तब तक उसमें कोई भी आ जा सकता है, कितने भी vampire हो, और ये करना इजी ऑप्शन है हमारे पास। और वहीं पर हम देखते हैं मैट इसके लिए एग्री हो तो जाता है। फिर हम अगले सीन में कैरोलाइन को देखते हैं जिसको बांध के रखा हुआ था और उसको बहुत ज्यादा दर्द होता। वहीं हम देखते हैं वेलरी आती है और बोलती है कि तुम्हारे साथ लोरा ने किया है मैरी ने किया। और तभी कैरोलाइन बोलती है मेरे साथ तो ये मैरी ने किया। और ये कहने को वेलरी बोलती है चलो अच्छा है तुम्हें कम दर्द किया होगा, वो लोरा ज्यादा करती है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि वेलरी एक बुक लेके आती है जिसको उसके पैरों पे रखती है जिससे कि आराम से खड़ी हो सके कैरोलाइन। और तभी वेलरी बोलती है तुझे उसकी गर्लफ्रेंड के ऊपर हंसना नहीं चाहिए था। और तभी कैरोलाइन बोलती है मैं क्या करूँ, वो ड्रेस थी ऐसी। और एक वेलरी बोलती है हाँ वो 18th century की ड्रेस ना, ये हंसने वाली बात तो थी बट हंसना नहीं चाहिए, लास्ट टाइम मैं हंसी थी ना उसके ऊपर तो मैरी ने मेरे एक महीने तक खाने में जहर मिलाया था और वो एक दूसरे के लिए बहुत ही ज्यादा पॉजिटिव है। और ये कहने के बाद बोलती है चलो मैं तुम्हें हेल्प करती हूँ, और एक स्पेल करना स्टार्ट करती है। और जैसे वो स्पेल कंप्लीट करती है वहां पर देखते हैं मैरी आ जाती है और बोलती है तुम यहाँ पर क्या कर रही हो, जाओ यहाँ से। और ये कहने के बाद हम देखते हैं वेलरी वहां से चली जाती है। तभी मैरी उसके पास आती है और उसको टच करती है, टच करते उसके हाथ जलने लगते हैं जैसे कि उसकी स्किन को उसने वर्वेन में कन्वर्ट कर दिया उस स्पेल से। और ये कहने के बाद हम देखते हैं मैरी को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और तभी वो इंजेक्शन लेती है वर्वेन का और उसे मारती है, जिससे कि अब कैरोलाइन बेहोश होने लगी थी। वहीं पे हम देखते हैं इस टाइम पे लोरा और छोटी सी ड्रेस पहन के आती है जो एक तरह से अलीना की थी। और ये देखने के बाद कैरोलाइन बोलती है क्यूट है। और ये कहने के बाद अब देखते हैं लोरा उसको thank you बोल के सारे फ्यूनरल की तरफ चले जाते हैं। फिर हम देखते हैं वहां पर बानी पूरे स्पेल के लिए रेडी थी और मैट को बोलती है मैं कम से कम टाइम लगाने की कोशिश करूंगी बट तुमको नहीं मरने दूंगी, don't worry. और मैट बोलता है प्लीज ऐसा ट्राई तो करना और कम से कम टाइम हो सके क्योंकि हमको एक तरह से कैरोलाइन की जान बचानी है, उसके लिए मैं करने के लिए तैयार हूँ। तभी हम देखते हैं अपना स्पेल स्टार्ट कर देते हैं उसके दिल के ऊपर हाथ रख के, जिससे वो कुछ सेकंड्स के लिए मर जाए और फिर वापस आ जाए। तभी हम देखते हैं फिर बानी मैसेज कर देती है जैसे उसकी सांस रुकती है डेमन को कि वो जाके एक तरह से हेल्प करे, एवरीथिंग is good. और ये कहने के बाद स्टेफन और डेमन पहुंच जाते हैं घर की तरफ। और सेकंड मोमेंट पे हम देखते हैं बानी अब उसको वापस जिंदा करने की कोशिश करती है और तभी हम देखते हैं उसको वही विजन आते हैं जो उसे स्टोन दिखा रहा था। और जैसे वो विजन सारे आने लगते हैं उसके दिमाग के अंदर, वो बेहोश हो जाती है और उसको कट करके एक निशान दिखाई देता है हर बॉडी पे जो जो लोग मर रहे थे सपने में, और वहां पर वो बेहोश हो जाती है मैट को जिंदा करे बगैर। फिर हम देखते हैं अब डेमन पहुंच चुका था और एंजो गेट खोलता है और उसे अंदर इन्वाइट नहीं करता है। हम देखते हैं डेमन बोलता है हेलो ओल्ड फ्रेंड, मुझे अंदर नहीं बुलाओगे क्या? और ये कहने के बाद बोलता है एंजो नहीं बिल्कुल भी नहीं, कोई फ्रेंड नहीं हो तुम मेरे, पहली बात तुम्हारे दोस्तों से मुझे कोई लेना देना नहीं है, लिली ने मना किया साफ साफ तुम्हें बुलाने से, और अगर तुम कैरोलाइन को लेने आए तो मैं वो बिल्कुल नहीं होने दूंगा। और ये कहने के बाद हम देखते हैं डेमन को गुस्सा आता है और बोलता है कि तू लिली की साइड क्यों ले रहा है, वो तुझे अपनी फैमिली भी नहीं समझती है और वो अपनी फैमिली की नहीं हुई तो किसी और की क्या होगी। और ये कहने के बाद एंजो बोलता है उसकी फैमिली हेरेटिक है मानता हूँ, थिंग is वो अपनी फैमिली से बहुत ज्यादा प्यार करती है, रिलेटिव से नहीं, तुम उसके सिर्फ रिलेटिव हो। और ये कहने के बाद बोलता है लिली के लिए तुम नहीं बल्कि उसका सैल्वाटोर बेटा एक तरह से मेलकम था जिसको केयर करती थी और तुमने उसे मार दिया है और वो शायद तेरे से बदला ले, तू मेरी बात माने तो जा यहाँ से, बेटर रहेगा, क्योंकि वो उसके अंतिम संस्कार के लिए गई है जहां पर उसके सैल्वाटोर एंसेस्ट्री को गाड़ा जाता है। और ये कहने के बाद वो बोलता है एंसेस्ट्री में कैसे जाएगी, वहां तो अलीना है। और ये कहने के बाद एंजो बोलता है हाँ वहीं जा रहे हैं तो। और ये कहने को डेमन हंसता है, बोलता है अंदर जाना नामुमकिन है, बानी ने उसे स्पेल करके रखा हुआ है और उसके अंदर कोई भी नहीं जा सकता। और ये कहने के बाद अब हंसने लगता है एंजो और कहता है कि उसके पास साइफनर विचेस हैं, वो कुछ भी कर सकती है, आराम से अंदर जा सकती है उसको तोड़कर। और ये सुनने के बाद डेमन की एकदम आंखें खुल जाती है और वहां से वो भाग जाता है। वहीं पर हम देखते हैं कि लिली और उसकी सारी हेरेटिक फैमिली जा रही थी सैल्वाटोर के उस बिल्डिंग के पास जहां पर उसको दफनाया गया था। और वहां पर हम देखते हैं लिली आगे जाके खड़ी हो जाती है और बोलती है अलीना की बॉडी को ऐसे निकालो और झरने जो पानी का फॉल है उसके नीचे जाके रख दो, उसको अगले 60 साल पानी के नीचे रहने दो। और ये कहने के बाद बोलते हैं कि हम अंदर अपने मैलकम को रखेंगे। और ये कहने के बाद आगे बढ़ने लगते हैं सारे साइफनर्स और उसकी बॉडी को वहां से बाहर निकाल देते हैं। वहीं हम देखते हैं कि पूरे 6 मिनट कंप्लीट होने को थे और अब बानी को एकदम होश आता है और देखते टाइम होने को अपना स्पेल स्टार्ट करती है और एकदम मैट के दिल पे हाथ रखती है और स्पेल स्टार्ट करती है और कहती है come on Matt, come on, तुम्हें जगना होगा। और तभी हम देखते हैं एकदम मैट जग जाता है और बोलता है कि 10 सेकंड और लेट होता तो शायद मैं मर चुका होता। और ये कहने के बाद बानी को बहुत ही ज्यादा बुरा लग रहा था, बट उसकी कोई गलती नहीं थी क्योंकि वो जो स्टोन था उसको टच करने के बाद उसे अजीब अजीब ख्याल आने लग रहे थे। फिर हम देखते हैं डेमन को जो एक तरह से जंगलों में ढूंढने लग रहा था और बोल रहा था कि उसको दबाने की कोई जरूरत नहीं है, मेरी अलीना को छूना भी मत, कोई केयर नहीं करता। और ये कहने के बाद सीधा जाता है और देखता है वहां का अलीना का जो कॉफिन था वो नहीं था। और ये देख के चिल्लाने लगता है, चीजें तोड़ने लगता है। और तभी हम देखते हैं उसकी माँ बाहर खड़ी हो जाती है और बोलती है मुझे तुम्हारे गुस्सा और टेंट्रम का पहले से ही पता था और मुझे बचपन की एक बात याद आई जब तुमने अपनी दादी का एक तरह से वास तोड़ा था और तुमने उसको साफ डिनाई कर दिया था कि तुमने ऐसा कुछ भी नहीं किया है, तुम्हारे पापा ने पीट लिया था, मैंने कह दिया था, बट तूने गलती बिल्कुल भी नहीं मानी थी बचपन में, जबकि तू सिर्फ 10 साल का था। बट जब तुझसे तेरे टॉय छीन लिए गए थे तूने वो सारा सच बोल दिया और तू रोने लग गया था। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि अब डेमन को बहुत ज्यादा गुस्सा आता है और कहता है कि अलीना कोई टॉय नहीं थी जिसको तुमने छीन लिया। और ये कहने के बाद हम देखते हैं मैलकम को भी वास नहीं बताते हुए बोलती है जो तुमने किया बहुत गलत किया, और बाहर जाके खड़ी हो जाती है और बोलती है कि मैलकम हमारे लिए हर एक के लिए कुछ ना कुछ मैटर करता था और हमारे लिए कोई ना कोई एक तरह से इंपॉर्टेंस रखता था। तभी हम देखते हैं एक एक करके हेरेटिक उसको अपना इंपॉर्टेंस बताते हैं कि मैलकम ने उसको कहाँ का लाइफ में सपोर्ट किया, किसी की पेरेंट्स से जान बचाई, किसी को एक तरह से सपोर्ट किया और लिली तक से मिलवाया जिससे कि वो एक बड़ी फैमिली बन सके, और तुमने उसको मार दिया है। और ये कहने के बाद हम देखते हैं लिली बोलती है अब तुम्हें उसकी एक तरह से कीमत चुकानी पड़ रही है और तुम अलीना को ऐसे नहीं ढूंढ पाओगे, हमने उस पर क्लोकिंग स्पेल कर दिया जिससे कि तुम्हारे सामने भी रहेगी ना वो चीज, तुम्हें दिखाई नहीं देगी। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि अब बहुत ज्यादा बुरा लग रहा था डेमन को और बोल रहा था कि हाँ बताओ तुम्हें क्या चाहिए, मैं करने के लिए रेडी हूँ। अब हम देखते हैं स्टेफन पहुंच चुका था कैरोलाइन के पास, जो बेहोशी की हालत में लटकी हुई थी, और बोलती है कि मैं सच में देख रही हूँ कि तुम्हें हलूसिनेट करने लग रही हूँ, स्टेफन तुम मुझे बचाने आए हो। और ये कहने को बोलता है हाँ मैं आ चुका हूँ, और उसकी रस्सियां तोड़ता है और उसको हाथ लगाने की कोशिश करता है और उठाने की कोशिश करता है, पर तभी देखते है उसके हाथ जलने लगते हैं और ये देख के बोलता है तुम्हारी स्किन रिवेन बन चुकी है। और ये कहने के बाद अब कैरोलाइन को होश आता है और बोलती है कि वैलरी ने एक स्पेल किया था मेरे ऊपर रिवेन बनाने के लिए। और ये करने के बाद हम देखते हैं कि स्टेफन अंदर जाता है और अपनी एक जैकेट उतार के लाता है जो उसको पहनाता है और उसको उठाने के वहां से ले जाने की कोशिश करता है। पर तभी हम देखते हैं कि एकदम स्टेफन को अजीब सा फील होने लगता है और उसकी हड्डियां एक तरह से चाहती है कि इस घर से बाहर निकल जाए, और तभी शीशा तोड़ के बाहर चला जाता है। और यही हम देखते हैं कि अब कैरोलाइन भी खड़ी नहीं हो पा रही है घर में और वो खिंचती चली जाती है सीढ़ियों पे गिरती हुई। और वहीं हम देखते हैं एंजो खड़ा होता है एक मेड के साथ और मेड से कहता है कि इसको घर के अंदर अलाउ कर दो। और तभी हम देखते हैं मेड अलाउ कर देती है कैरोलाइन को अंदर। इसका मतलब कि मेड अब घर की ओनर बन चुकी है और इनका ओनरशिप चेंज होते ही हर वैम्पायर घर के बाहर गिर जाता है। और ये देखते हैं कि अब कैरोलाइन फिर से घर के अंदर फंस चुकी थी और अब स्टेफन बाहर था। फिर हम देखते हैं बानी अब वापस घर जाने लगती है मैट के साथ और बहुत ज्यादा टेंस हो जाती है और वहीं पर सॉरी बोलने लगती है मैट को कि 6 मिनट लेट हो गया, उसको एक तरह से टेंट्रम हो रहे थे और ये पुराने एक तरह से विजन्स आने लग रहे थे। वहीं पर हम देखते हैं मैट बोलता है कि सारी गलती डेमन की है, डेमन ने ये सब कुछ किया है और उसी की वजह से सारी चीजें हो रही हैं। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि उसे समझाने की कोशिश करती है कि सारी गलती उसकी भी है क्योंकि वही इन हेरेटिक्स को यहाँ पर लाई है, उसी की वजह से इस दुनिया में आए हैं। नंबर 2, उसको डेमन ने हेल्प की एक तरह से मैल्कम को मारने के लिए और उसी की वजह से कैरोलाइन फंसी हुई है। और उसकी क्या गलती है, उसको इतना गुस्सा आ गया क्योंकि उसकी पूरे टाउन को बर्बाद कर दिया और हर चीज उससे छीन ली गई तो उसे गुस्सा आ गया था। और ये कहने के बाद मैट बोलता है ये बात तो सही कही तुमने कि ये टाउन ये इतनी बढ़िया खिलती हुई जगह थी जहां पर बच्चे ग्राउंड में खेल रहे हैं, सब लोग आ रहे जा रहे हैं और एक तरफ से सुनसान घोस्ट टाउन बन चुका है इन हेरेटिक्स की वजह से, और गुस्सा तो मुझे भी आ रहा है। और तभी मैट बोलता है मुझे भी इनसे नफरत है और चलो मिलके कुछ करेंगे। और ये कहने के बाद मैट भी प्लान में शामिल हो जाता है। फिर हम देखते हैं डेमन अब घर आ चुका था और शाम हो चुकी थी और ड्रिंक कर रहा था। तभी हम देखते हैं वहां पर स्टेफन आ जाता है और बोलता है तुम कहाँ थे, ना तुमने हेल्प किया ना बैकअप के लिए थे, और सेल्वेटोर हाउस में तुम मेरे साथ आए क्यों थे जब मेरे साथ नहीं आना था तो। और ये कहने के बाद हम देखते हैं कि चुपचाप डेमन सुनता रहता है और कोई जवाब नहीं देता, शांत था और बोलता है मैं नहीं आ पाया। और वहीं पर स्टेफन बहुत ज्यादा गुस्सा था और बोलता है तुम किसी काम के नहीं हो और कोई जोक सुनाओ ना अपना बेकार था जो हर बार सुनाते रहते हो और बेवकूफी वाली हरकत करते रहते हो, जब कहा था हमको कैरोलाइन को बचाना है तो तुम आ नहीं सकते थे क्या। और तभी हम देखते हैं डेमन चुपचाप बोलता है कि अलीना को उनने पकड़ लिया है और शायद वो नहीं छोड़ेंगे, और शायद उनने अलीना को पकड़ लिया है, कैरोलाइन को पकड़ लिया है और वो हर चीज को एक तरह से ग्रैब करते जा रहे हैं, मेरे साथ डील किए कि मैं टाउन छोड़ के चला जाऊं। और ये कहने के बाद स्टेफन का गुस्सा एकदम शांत हो जाता है और बोलते हैं सब कुछ उसके पास है तो हम क्या करें। और ये कहने के बाद अब देखते हैं कि अपना दिमाग लगाता है डेमन और बोलता है वो वही कर रही है जो उसको चाहिए था, उसने हम दोनों की अपनी प्यारी प्यारी चीजें छीन ली हैं जिनको हम पसंद करते हैं, जिससे कि हम आपस में एक दूसरे को दोष दें और आपस में लड़े, जैसे वो बचपन में करती थी, पहले मेरे खिलौने ले लेती थी, फिर तेरे खिलौने ले लेती थी और फिर हम आपस में झगड़ते थे। और ये वही कर रही है अब, और हमारी जगह ये हेरेटिक्स को एक तरह से सपोर्ट कर रही है और हमको कुछ तो करना होगा। और ये कहने को स्टेफन बोलता है बिल्कुल सही, हमको एक तरह से टूटना नहीं है, एक साथ मिलके चलना है। पर तभी डेमन बोलता है ऐसा क्यों नहीं करते हैं कि हम एक्टिंग करते हैं टूटने की, और मैं टाउन छोड़ के चला जाता हूँ, तुम टाउन में रहो, लिली से बात करो और तुम मेरी बुराइयां करते रहो, जिससे कि हम बिल्कुल ऐसे बात नहीं कर रहे हैं उस टाइप में, और फिर हम एक साथ मिलके बदला लेंगे और उनको यहाँ से टाउन से फका देंगे, बाहर कर देंगे एक तरह से। और ये करने के बाद दोनों भाई प्लान बना लेते हैं। फिर डेमन के दिमाग में एक प्लान आता है और बोलता है अगर मैं टाउन से बाहर जा रहा हूँ तो मैं कुछ चीज करता हूँ, क्योंकि जितना मुझे पता है 1903 में 6 एक तरह से हेरेटिक्स थे, ना कि 5, मैल्कम को मिला के 4 वहां पर थे, तो मतलब एक अभी भी गायब है, वो शायद उसका नाम ऑस्कर कुछ है जितना मुझे पता चला है, उसको मैं पकड़ता हूं और उसके बदले में हम डील कर सकते हैं अलीना कैरोलाइन की, और ये प्लान मैं आगे जाके एग्जीक्यूट करता हूं। और ये कहने को हम देखते हैं कि स्टेफन और डेमन एक साथ मिलकर काम कर रहे थे और डेमन का दिमाग बहुत बढ़िया चल रहा है इस टाइम पे। वही हम देखते हैं जैसा बानी ने कहा था अलारिक को स्टोन जला देना था एसिड में डालकर, बट तभी हम देखते हैं एक पत्थर डाल के देखता है और वहां पर पत्थर जल जाता है और अलारिक देख के उस स्टोन की तरफ देखता है और उसका बिल्कुल भी मन नहीं था, क्योंकि लास्ट होप थी जो को पाने के लिए, चाहे रियल हो ना हो बट एक होप थी। तभी हम देखते हैं वो उसे नहीं जलाता है और प्यार की वजह से झूठ बोल देता है बानी से। बानी का कॉल आता है और पूछती है स्टोन का क्या तुमने जला दिया, एसिड में डाल दिया? और ये कहने के बाद अलारिक बोलता है हाँ ये तो मैंने कर दिया है, don't worry. But reality में हम देखते हैं कि वो स्टोन उसके हाथ में था और उसने अब तक ये झूठ बोला था। फिर हम देखते हैं इस मोमेंट पर अलारिक पहुंच चुका था हॉस्पिटल के मुर्दा घर में, जहां पर जो की डेड बॉडी थी। जो की डेड बॉडी को खोलने से पहले वो एक दूसरी डेड बॉडी पर ट्राई करता है, स्टोन उसकी छाती पे रखता है और एक तरह से वेट करता है उसकी चेस्ट पे रखने के बाद कि वो जिंदा होती है कि नहीं। तभी हम देखते हैं उसके हाथ पैर हिलने लगते हैं और उसकी आंख भी खुलने लगती है और ये देख अलारिक थोड़ा डर जाता है और स्टोन को वापस उठा लेता है उसकी बॉडी से, और जैसे उठाता है वो डेड बॉडी वापस एक तरह से मर जाती है। और इसी मोमेंट पे हम देखते हैं कि अभी भी अलारिक को होप थी कि वो जो को वापस पा सकता है। तभी हम देखते हैं एंजो बैठ के गिटार बजा रहा था, उसके पास आती है एक तरह से लिली, और लिली पूछती है कि अगर तुम चाहते हो तो हम कैरोलाइन को तुम्हारे रूम में भी भेज सकते हैं अगर तुम उनसे बात करना चाहते हो तो, और तुम कोई भी रूम चुन सकते हो अपनी मर्जी का। और ये कहने के बाद एंजो बोलते हैं नहीं मुझे उससे नहीं मिलना है पर्सनली, और ऊपर से मेरे एडवोकेट मत करना दूसरे मेंबर्स के लिए, और मैं एक से क्वेश्चन पूछूं तुमसे, क्या तुम मुझे अपनी फैमिली का मेंबर समझती हो क्या? और ये कहने के बाद लिली बोलती है हाँ मैं समझती हूँ, और उसके पास आके बैठ जाती है। वहीं पर लिली बोलती है कि हाँ मैं तुम्हारी फैमिली जैसा भी समझती हूँ और तुम्हारी केयर भी करती हूँ। तभी हम देखते हैं एंजो बोलता है बिल्कुल बच्चों की तरह नहीं, मैं यहाँ पर पूरी फैमिली को चुनने के लिए नहीं आया हूँ, मैं सिर्फ तुम्हारे लिए आया हूँ। और उसके बालों को हाथ लगाता है और बोलता है कि मैं एक तरह से एक कमरा ले लेता हूँ अभी के लिए, गेस्ट रूम, और बाद में मिलते हैं, गुड नाइट। और ये देखने के बाद हम देखते हैं कि वो लिली से प्यार कर बैठा था, और वहीं पर लिली थोड़ी खुशी होती है और थोड़ी शौक भी होती है एंजो का ये रिएक्शन देख के, और हम देखते हैं एंजो वहां से चला जाता है।
फिर हम देखते हैं कैरोलाइन को जो कमरे में एक तरह से स्पेल से बंद की गई थी, और वहां पर हम देखते हैं कि अंदर आ जाती है नोरा और बोलती है कि तुम जितना अच्छा समझती हो ना वैलरी को, उतनी अच्छी वो है नहीं, और जितना तुम सोच रही थी, और इस कमरे में तुम बंद हो चुकी हो, यहाँ पर आसपास घूम सकती हो बट बाहर नहीं जा सकती हो, तुम्हारे पढ़ने के लिए कुछ लाया हूं मैं। और ये पकड़ाती है उसे बुक और कहती है स्टेफन की जर्नल है और ये वैलरी के पास थी, जब से हम उस 1903 की प्रिजन वर्ल्ड में बंद हुए थे तब से उसके पास ये है और उसको बार बार पढ़ती है, और तुम स्पेशली पढ़ना 1863 वाले पेज को। और ये कहने के बाद वहां से चली जाती है और बोलती है कि जो तुम वैलरी को समझती हो वैसी है नहीं और वो हमसे भी ज्यादा खतरनाक है। तभी कैरोलाइन वो पेज खोलती है 1863 का और पढ़ने लगती है, जहां पर स्टेफन ने लिखा हुआ था कि मैं उस लड़की से मिला जिसको देख के मुझे बहुत अच्छा लगा और ऐसा लगा कि मैं पहली बार प्यार में हूँ, उसका नाम वैलरी था। और ये सुनने के बाद कैरोलाइन शॉक हो जाती है कि ये स्टेफन के लिए यहाँ पर आई है, और यहीं पर ये सीन कट हो जाता है। और अगला सीन हमें देखता है 3 साल बाद का। यहाँ पर हम कैरोलाइन को देखते हैं जो अपना न्यूज इंटरव्यू खत्म करने के बाद वहां से जा रही थी, और उसका जो असिस्टेंट है बोलता है कि कोई कॉल आया था तुम्हारे लिए, और ये कहने के बाद बोलती है मेरे फियोन्से का कॉल था ना, और बोलता है नहीं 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 फियोन्से का कॉल नहीं था, इस बार स्टेफन सेल्वेटोर का कॉल था और आपसे कुछ इंपॉर्टेंट बात करना चाहता था। तभी हम देखते हैं कैरोलाइन को गुस्सा आता है और बोलते हैं प्लीज अगर उसका फिर फोन आए तो उसे कहना कि मैं उससे कभी बात नहीं करना चाहती हूँ और उसका नाम मेरी लाइफ में कभी फिर मत लेना। और ये कहने के बाद वहां से जाने लगती है। और तभी हम देखते हैं जो पीछे उसका असिस्टेंट था जिसका नाम टोनी था, उसको कोई स्टेक मारता है और ये पीछे मुड़ के देखती है कैरोलाइन और डर जाती है कि टोनी को स्टेक किसने मारा है। और फिर एक स्टेक लगता है सीधा कैरोलाइन को और दोनों जमीन पे गिर जाते हैं और मर जाते हैं। और यहीं पर एपिसोड नंबर 2 खत्म होता है। तो गाइस एक चीज कहना चाहूंगा, ये सीजन the darkest season रहेगा। स्टार्टिंग के 4 जो सीजन थे फन थे, मस्ती मजा था, अलीना को बचाना था। नंबर 5 और 6 थे एडवेंचर के, और लास्ट के 2 होंगे डार्क सीजन जिनके अंदर होगा डार्क ह्यूमर, डार्क एक तरह से स्पेल, सब कुछ डार्क डार्क होने वाला है सीजन 7 और 8 में। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो जरूर लाइक करें, आपका लाइक मेरा दिन बनाता है गाइस। अगर 500 प्लस लाइक मिल जाए इस वीडियो पे तो मैं मोटिवेट हो जाता हूँ ज्यादा से ज्यादा वीडियो बनाने के लिए। तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, नए हैं तो सब्सक्राइब करें, और कोई सीरीज देखनी है तो कमेंट बॉक्स में बताएं, और आपको वीडियो कैसी लगी वो भी कमेंट बॉक्स में बताना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में। अब देखते हैं कैरोलाइन को मारने वाला कौन है ये, और जिससे लास्ट वीडियो में भी भाग रहे थे डेमन और स्टेफन, और रियल now present time में हेरेटिक्स से कैसे लड़ पाएंगे सब। देखते हैं अगले एपिसोड में। Like share subscribe, bye bye, tata, sayonara and take care.